सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
जय माता दी बंधुओं, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस बहुत ही खास वीडियो में, जो कि बनाया गया है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, यानी कि मेष राशि वालों के लिए। बंधुओं, इसके पहले भी कई बार हमने मेष राशि के वीडियोस आपके लिए बनाए हैं जो कि शत प्रतिशत सही हुए हैं। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा कह रही हैं आपकी कमेंट्स, जो कि आप हर वीडियो में हमें कमेंट करके बताते हैं कि गुरुजी आपकी कही गई बातें बिल्कुल सौ प्रतिशत सत्य हैं, सही हैं। बंधु, आप लोग आपकी प्रॉब्लम्स, आपकी परेशानी कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर बताते हैं। हम उन सारी कमेंट्स को पढ़ते ज़रूर हैं, लेकिन हज़ारों की संख्या में हमारे वीडियोस पर, हमारे चैनल पर कमेंट्स आती हैं, इसलिए उन सारी कमेंट्स का रिप्लाई देना थोड़ा मुश्किल होता है। आपकी सारी प्रॉब्लम्स का हल हमने हमारे आज की इस वीडियो में आपको बताया है। बंधुओं, बहुत सारे उपाय जो कि ज्योतिषीय ग्रंथों में लिखे हुए हैं, महान ज्योतिषीय ग्रंथों में उन सारे उपायों को हम आज लेकर आए हैं। ये वीडियो बहुत ही मेहनत के साथ और रिसर्च करके बनाया गया है। कुछ छोटे-छोटे उपाय बताए गए हैं जो कि बहुत ही सरल हैं, बहुत ही सिंपल हैं, और इन उपायों को कर कर आपके जीवन में आप सौ प्रतिशत सफलता पा सकते हैं। आपकी किसी भी तरह की कोई भी परेशानी हो वो बिल्कुल दूर हो सकती है अगर आप इन सारे उपायों को लगन और विश्वास और पूरी श्रद्धा के साथ करें तो। बंधुओं, ये वीडियो सभी के लिए बनाया गया है, सभी को ध्यान में रखकर बनाया गया है, चाहे वो महिला हो, व्यापारी हो, स्टूडेंट्स हो, करियर को लेकर प्रॉब्लम हो, प्यार शादी को लेकर प्रॉब्लम हो। इसलिए इस वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखें। बंधुओं, ये वीडियो बहुत ही मेहनत के साथ बनाया गया है, इसलिए जितने भी मेष राशि वाले बंधु हों उन सब के साथ आप इस वीडियो को व्हाट्सएप और Facebook के ज़रिए ज़रूर शेयर करें। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हम हमारे अगले मेष राशि के वीडियो में ज़रूर उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर आप मेष राशि के वीडियोज़ और पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आपको बता दें कि ज्योतिष भाग्य नहीं बदलता बल्कि कर्म पथ बताता है, और सही कर्म से भाग्य को बदला जा सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। ज्योतिष विद्या और आपका राशिफल आपको सही समय पर सही कार्य करने के बारे में ज्ञान देते हैं ताकि आप सर्वाधिक लाभ उठा सकें। जिन वस्तु और घटनाओं की ईश्वर अनुमति नहीं देता है उसको ना तो आप बदल सकते हैं, ना मैं बदल सकता हूं, ना ही कोई और बदल सकता है। बंधुओं, ध्यानपूर्वक मेष राशि के उपाय सुनिए और करने की कोशिश कीजिए।
सबसे पहले आपको हनुमान जी की पूजा आराधना अवश्य करनी चाहिए। हनुमान मंदिर जाकर उनके कंधे पर लाल सिंदूर लगाएं और उस सिंदूर को अपने मस्तिष्क पर तिलक के रूप में लगाएं। इससे आपके जीवन में शत्रुओं का नाश होगा, आपको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता हासिल होगी और आपके जीवन में आ रही कोई भी समस्या, यदि आप परिवार के लोग आपके खिलाफ कोई षड्यंत्र रच रहे हैं तो वे अपने मंसूबों में कामयाब नहीं होंगे। इसलिए आपको हनुमान जी के मंदिर में जाना है, लाल सिंदूर लगाना है और उस सिंदूर को अपने मस्तिष्क पर तिलक के रूप में लगाना है। हनुमान जी की पूजा आराधना जरूर करनी है। आपको लाल रंग के रुमाल को या लाल वस्त्र को आप कोई भी विशेष कार्य, यानी कि कोई भी नया कार्य जो आप शुरू करना चाह रहे हैं, कोई लोकार्पण कार्य में जा रहे हैं या आप कोई नया कार्य, नया शिलान्यास, नए व्यवसाय को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, कोई भी इस तरह का काम अगर आप करना चाहते हैं तो लाल रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करें या फिर लाल रंग के रुमाल को लेकर यदि आप जाते हैं तो आपके जीवन में वो कार्य बिना बाधा के पूर्ण होता है और आपको अच्छी सफलता उस कार्य में देखने को मिलती है। तो लाल रंग आपके लिए बहुत ही शुभ है। आप चाहें तो लाल रंग के रुमाल को हमेशा अपने पास रख सकते हैं। दुलर और आंवले के वृक्ष को अपने घर के दक्षिण स्थान में जरूर लगाएं। रोज उन्हें सींचें, रोज पानी दें, ताकि आपके जीवन में जैसे जैसे वो पेड़ बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आर्थिक संपन्नता आती जाएगी और आपके पैसे की समस्या दूर होकर मजबूत होगी। धुलर और आंवले के वृक्ष को जरूर लगाएं अपने घर के दक्षिण स्थान में, रोज उन्हें पानी जरूर दें। आपको परत के राम दरबार को अपने मंदिर में स्थापित करना चाहिए। रोज राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इससे आपके जीवन में आ रही हर समस्या से आपको मुक्ति मिलेगी और आपका पारिवारिक माहौल बहुत अच्छा रहेगा। आपके जीवन में संपन्नता की स्थिति बढ़ेगी और आपको धन का लाभ जरूर प्राप्त होगा। बंधुओं, आपको बताते हैं मेष राशि के भाग्य रत्न के बारे में, यानी कि आपकी राशि के भाग्य रत्न के बारे में। मेष राशि का स्वामी मंगल ग्रह है और मंगल ग्रह का रत्न मूंगा माना जाता है। त्वचा विकार, एक्ने और कई तरह की स्वास्थ्य समस्याओं से मेष राशि के जातक मूंगा रत्न की अंगूठी पहनकर बच सकते हैं। चोट और दुर्घटना आदि से भी मूंगा स्टोन रक्षा करता है।
मानसिक शांति और संतुलन के लिए मेष राशि के जातकों को एमेथिस्ट स्टोन पहनना चाहिए। अगर आप भावनात्मक रूप से खुद को कमजोर महसूस कर रहे हैं तो एक्वामरीन स्टोन पहनने से आपको लाभ होगा। अगर मेष राशि के लोगों का स्वास्थ्य अक्सर खराब रहता है या उन्हें अपनी ऊर्जा को बढ़ाना है तो उन्हें रेड एक्वामरीन स्टोन पहनना चाहिए। भाग्य में वृद्धि के लिए आप सिट्राइन रत्न पहन सकते हैं। अगर आप डायमंड पहनते हैं तो इससे आपकी मनोवैज्ञानिक शक्ति में बढ़ोतरी होती है। इस कीमती रत्न के प्रभाव से आप अपने अंतर्मन की बात सुन सकते हैं। मेष राशि वाले डायमंड की अंगूठी पहने तो इससे उनकी अंतर्दृष्टि और कल्पना शक्ति में इजाफा होता है। मेष राशि के पुरुषों के लिए ओपल लकी माना जाता है। इससे आपकी क्रिएटिविटी और आगे बढ़ने की लालसा बढ़ती है। अगर आप किसी तरह की क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो आपको ओपल ज़रूर पहनना चाहिए। ओपल की अंगूठी पहनने से आपको मंगल से संबंधित शक्तियां मिलनी शुरू हो जाती हैं। ओपल को शुद्धता और बुद्धि का कारक माना गया है। इस राशि के लिए भाग्य रत्न की बात की जाए तो वो डायमंड ही होता है और यह स्टोन महिलाओं के लिए सबसे ज़्यादा पसंद भी होता है। इसके अलावा मेष राशि की महिलाओं को ब्लड स्टोन, टोपाज, नीलम, एक्वामरीन और जेस्पर पहनना चाहिए। बंधुओं, केवल सर्टिफाइड और नेचुरल रत्न ही ज्योतिषी लाभ आप तक पहुंचा सकते हैं, इसलिए आपको किसी प्रमाणित जगह से ही रत्न खरीदना चाहिए, नहीं तो आपको बिल्कुल भी फायदा नहीं होगा। इसके अलावा आपको श्री दुर्गा वीसा यंत्र को धारण करना चाहिए या फिर उसे अपने घर में रखना चाहिए। दो मुखी रुद्राक्ष को जरूर धारण करें। मंगलवार को भगवान हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाकर जरूर आपको बांटना चाहिए। धोखा होने की संभावना है, इसलिए धोखे से बचने के लिए प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। अकारण की यात्रा भी नहीं करनी चाहिए, खासकर फरवरी में तो यात्रा को टाल दें। अपनी वाणी पर पूरे वर्ष संयम रखें, अन्यथा मुसीबत में पड़ सकते हो। मार्च से मई तक का अच्छा समय है, उन्नति होगी, हालांकि अंतिम माह में चुनौती होगी। घर का सोना ना तो बेचें और ना ही गिरवी रखें, अन्यथा नौकरी व्यवसाय आदि में नुकसान उठाएंगे। सूर्य नीच का हो जाएगा। वैसे यदि आप वाणी संयम, गोपनीयता एवं समझदारी बनाए रखेंगे, मांस मदिरा से दूर रहेंगे तो सफलता आपके कदम चूमेगी।
गुरुवार या फिर एकादशी का व्रत रखें। माथे पर केसर या चंदर का तिलक लगाएं। घर से निकलते वक्त थोड़ा सा गुड़ खाकर पानी पीकर ही घर से निकलें। आंखों में कभी कभार काला या फिर सफ़ेद सूरमा लगाएं। बंधुओं, आपको नियमित रूप से प्रत्येक शनिवार को छाया पात्र का दान करना बहुत लाभकारी रहेगा। एक मिट्टी या लोहे के पात्र में सरसों का तेल भरें और उसमें अपने चेहरे की छाया देखकर किसी मंदिर में दान करें। इसके अतिरिक्त आप मंगल के शुभ और सकारात्मक प्रभावों को पाने तथा चर्म और लीवर से संबंधित रोगों से बचने के लिए अनंत मूल की जड़ भी धारण कर सकते हैं। तो बंधुओं, ये था बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मेष राशि के लिए। वीडियो बहुत ही मेहनत से बनाया गया है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा मेष राशि वाले लोगों के साथ Facebook और व्हाट्सएप पर ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानियां हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे अगले वीडियो में हम उनका सॉल्यूशन देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। अगर आप मेष राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।